विलकम तू माई चैनल, क्यूट लिटिल लाइफ।। आज हम बनाने जा रहे हैं वृति के लिए डीसेज। तो हम एक ही दो से तीन डीसेज त्यार करेंगे। छपी साबू दाना व्ढटा, पराधा रणे। इसके लिए हम एक ब्आपल में साबू दाना ले लिए हैं। और उसको अच्छे से वॉस कर लेंगे अब हम साबू दाना के लेवल तक ही पानी डालके उसको 4-5 घंटे के लिए भिगा लेंगे अब हमारा साबू दाना भिंग कर अच्छे से रेडी है इसमें कोई एक्स्ट्रा पानी नहीं है अब मैं इसमें तीन उबला आलू एड़ कर रही हूं मैं इस आलू को कद्दू कस करके एड़ कर रही हूं आप चाहें तो इसको मैस करके भी ले सकते हैं हाप कप मुँ फली को भून कर उसका छिलका निकाल लेंगे और mixer grinder में उसको दरदरा पीस लेंगे और फिर उसको हम साबुदाना में आड कर देंगे अब हम इसमें आड करेंगे दो बारी कट हुए हरी मिर्च दो चम्मच गरी पत्ता बारी कटा हुआ दो चम्मच हरा धनिया बारी कटा हुआ वन फोर्थ टी स्पोन काली मिर्ज पौ डूर्श वन टी स्पोन जीरा पावडर वन फोर्थ टी स्पोन हलती पौवडर स्वादानुसार सेंधर नमक या पिंच कद्धू कस किया हुआ अधरफ वन टी स्पून नेबु का रस अब सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हमने सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम हाथ में थोड़ा सा पानी लेंगे और टिक्की का सेफ देते हुए बड़ा बना लेंगे और उसी तरह हम थोड़ा सा मिक्स्चर लेके हम अप्पे का सेफ दे देंगे अब हम बड़े और अप्पे बना कर रेडी कर लिये हैं अब हम इसको फ्राई करते हैं अब हम एक तरफ कड़ाई में तेल लेकर लिये हैं और दुसरे तरफ अप्पे साचा में ओयल ग्रीस कर लिये हैं और हम बड़ा को फ्राई कर लेते हैं और अप्पे को हम अप्पे में कर्में डाल कर उसमें थुड़ा सा ओयल क्रीस कर लेते हैं और उसको ढखकर पका लेते हैं अब मैं पराठे के लिए तावा गरम करने के लिए रखरी हूं और जब तक तवा गरम हो रहा है, मैं अपे और वड़ा को पलट पलट कर सेख लेती हूँ अब एक बटर पेपर में हम ओयल ग्रीस कर देते हैं और उसमें थोड़ा सा मिक्शर लेके उसको पराठी का सेख देते हैं आप बटर पेपर के जगा साप पॉलितिन यूज़ कर सकते हैं अब हमारा तवा गरम हो गया उसमें ओयल ग्रीस कर देंगे और हम उसमें पराठी को डाल के सेख लेंगे हम तीनों डीसेज को मिडियम फ्लेम पे हलका ब्राउन होने तक अच्छे से पका लिए हैं और अब हमारा तीनों डीसेज रेड़ी हैं अब इसके लिए हम चटनी तयार कर लेते हैं अब चटनी बनाने के लिए हमने एक जार में हाप का भरा धनिया चार हरी मिड्च दो मिडियम साइज की टमाटर अस्वाद अनुसार सेंदा नमक हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं और अब हमारा चटनी तयार है तो प्रेंट्स आपको मेरा रेसिपी अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, सब्स्क्राइब और शेयर जरूर कीजिए थैंक्यू पर वाच्छिए